कंप्यूटर का परिचय। इस वीडियो में हम कंप्यूटर का परिचय के बारे में जानेंगे। कंप्यूटर मशीन है जो निर्देशों के एक सेट के अनुसार कार्य या गणना करता है। कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है जो इनपुट उपकरण से पढ़ा डेटा स्वीकार करता है, निर्देशों के अनुसार उस पर गणना करता है और संचालन के द्वारा डेटा को तैयार करता है। निर्देश आउटपुट उपकरणों पर वांछित आउटपुट परिणाम उत्पन्न लिखित करता है। आजकल कंप्यूटर हमारे जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। शब्द कंप्यूटर लैटिन शब्द कंप्यूटरे से लिया गया है, जिसका मतलब है हिसाब करना या गणना करना। मूल रूप से गणना और जल्दी से गणना करने के लिए इसका आविष्कार किया गया था। कंप्यूटर के प्रमुख अवयव। एक कंप्यूटर के प्रमुख अवयव है central processing unit CPU, memory unit, input unit, output unit. Central processing unit CPU. CPU computer का केंद्र होता है। यह यूनिट वास्तव में निर्देश निष्पादित करती है। सीपीयू के प्रमुख वर्ग हैं control unit CU, arithmetic और logic unit ALU, control unit CU। Computer के विभिन्न भागों में होने वाले संचालन को इलेक्ट्रॉनिक संकेतों को भेजने के द्वारा नियंत्रित करता है। अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट ALU यह प्रोग्राम के निष्पादन के लिए सभी अंकगणित और तार्किक कार्य करता है। मेमोरी यूनिट मेमोरी एक उपकरण है जो कंप्यूटर के डेटा और प्रोग्राम्स को संग्रहित करता है। मेमोरी के दो प्रकार हैं, प्राथमिक मेमोरी आंतरिक, माध्यमिक मेमोरी बाहरी। इनपुट यूनिट इस यूनिट को उपयोगकर्ता के द्वारा कंप्यूटर को डेटा देने में उपयोग किया जाता है। Keyboard, mouse, light pen, joystick, touch screen कुछ इनपुट उपकरण हैं। इस यूनिट को कंप्यूटर द्वारा उत्पन्न परिणाम को दिखाने में उपयोग किया जाता है। मॉनिटर, प्रिंटर, स्पीकर कुछ डायरेक्ट आउटपुट उपकरण है।